हेलो नमस्ते, मेरा नाम है प्रशांत और आपका स्वागत है ड्यू सब में। सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद आपको कि आपने पढ़ाई करने के लिए हमारे इस चैनल को चुना है, तो एक बार फिर से दिल से बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो आज हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम लोग पढ़ने वाले हैं branch of law. देखिए, वैसे law का काफ़ी सारा ब्रांच होता है, बट हम लोग आज और अभी हम लोग दो ब्रांच के बारे में पढ़ने वाले हैं, civil law and criminal law. वैसे काफ़ी सारा ब्रांच होता है, सब्सटेंटिव law, प्रोसीजरल law, उसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे, बट आज हम लोग सिर्फ और सिर्फ दो लोग के बारे में बात करेंगे, criminal law and civil law. तो इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है, इसको आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उससे पहले देखिए, आप इसमें इंटरेस्ट कैसे डेवलप कर सकते हो। आप क्या करो ना, आप सोचो आखिर हाँ यार ये civil law क्या होता है, ये Criminal Law क्या होता है। जब आप इस पर सोचोगे ना तो आपको इंटरेस्ट डेवलप हो जाएगा, आप में एक्साइटमेंट आएगा जानने का, हाँ यार ये civil law क्या होता है। तो वेदर आप यदि law एस्पिरेंट हो तब तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है ही, आपको तो पता होना चाहिए कि आखिर civil law criminal law में डिफरेंस क्या है। वेदर आप फाइव ईयर के हो प्रोग्राम से या फिर थ्री ईयर से, डजेंट मैटर, बट आपको पता होना चाहिए दोनों में डिफरेंस। यदि आप क्लैट एस्पिरेंट हो तो आपका जो legal एप्टीट्यूड का फर्स्ट चैप्टर होता है ना, nature of law and classification of law, तो उस, उस, उसमें एक हाँ टॉपिक आता है branch of law, वहाँ पे आपको पढ़ना पड़ेगा सिविल एंड criminal. तो आपके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वेदर आप देश के citizen हो तो आपके लिए तो इंपॉर्टेंट है ही। यार हम लोग के घर में भी तो बातें होती है ना कि ये criminal मैटर है, सिविल मैटर है, अपने सोसाइटी में होता है, दोस्तों के बीच में होता है। कभी कभी हम लोग अपने दोस्तों से पूछ लेते हैं यार ये criminal मैटर है या सिर्फ सिविल मैटर है, ऐसे पूछते हैं ना। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है, इसको हम लोग सीखेंगे। इसके डिफरेंस जानने से पहले हम लोग ये तो जाने आखिर ये गलत क्या होता है, wrong क्या होता है। हम लोग जो भी एक्ट करते हैं ना, हम लोग जो भी समझ लो जो भी काम करते हैं, उसको कब हम लोग wrong बोलेंगे, कब उसको गलत बोलेंगे। आप भी जब काम करते हो, कोई भी काम करते हो, तो आपके मन में भी आता है यार क्या मैंने गलत किया, मैंने कोई गलत काम तो नहीं किया, क्या मैंने सही किया। इसको आज हम लोग सीखेंगे, समझेंगे। आज हम लोग सबसे पहले ये गलत क्या होता है, ये wrong, आपने एक वर्ड सुना होगा wrong. तो हम लोगों का जो एक्टिविटीज़ होता है या फिर हम लोगों का जो एक्शन होता है, हम लोगों का जो एक्ट होता है, किस एक्ट को wrong बोलेंगे, इसको आज हम लोग समझने वाले हैं। तो देखिए, wrong समझने के लिए आपको मैं यहाँ पे दो पर्सन का एग्जाम्पल दूंगा, दो इंडिविजुअल का एग्जाम्पल दूंगा, इससे आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और आप खुद पे भी समझ सकते हो, आप जो काम करते हो क्या वो गलत है या नहीं है, आप उसको कैसे पता करोगे। तो अभी जो मैं आपको बताऊंगा ना, उससे आप पता कर सकते हो कि आपने जो काम किया, आपने जो एक्ट किया, आपने जो एक्शन किया, क्या वो गलत था, क्या वो सही है, क्या वो wrong है। ये जो वर्ड wrong है ना, इसको आज हम लोग पूरा क्लियर करके समझेंगे।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सपोज कर लीजिए पर्सन ये ए है एंड ये पर्सन बी है, ठीक है। इसने पर्सन ए ने पर्सन बी को 500 रुपीस दिया, ठीक है। पूरा law में आप ए बी पे खेल जाओगे, पूरा law में आपको एग्जाम्पल मिलेगा ए एंड बी, ठीक है। तो ए ने बी को 500 रुपीस दिया, तो एक बात आप खुद से सोचो, कॉमन सेंस है ये, बी का ड्यूटी क्या है? बी का ड्यूटी ये है कि उसको 500 रुपीस रिटर्न करना है। इसका ड्यूटी क्या है कि 500 रुपीस इसको रिटर्न करना है ए को। अच्छा एक बात बताइए आप, यहाँ पे फिर ए का राइट क्या हो गया? इससे 500 रुपीस लेना। इसका राइट क्या हो गया? बी से 500 रुपीस लेना। सपोज कर लो एक ये काम किया, ये एक्ट किया, या फिर आप एक्शन भी बोल सकते हो, ये एक एक्ट किया, ये काम क्या किया, इसको पैसा नहीं दिया, बी ने ए को पैसा नहीं दिया। ये कौन सा काम किया, कैसा काम किया, आपको दिख रहा है, बी ने ए को पैसा नहीं दिया। देखो यहाँ पे ये वे भी कर रहा है, जो उखाड़ना उखाड़ लो, पैसा नहीं देंगे, है ना। तो आप एक बात यहाँ पे सोचो, इस बंदे का जो एक्ट है, इस बंदे का जो एक्शन है, ए का राइट को वायलेट कर रहा है कि नहीं, बताओ। बी का जो एक्शन है, बी का जो काम है, बी का जो एक्ट है, बी के राइट को अफेक्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है? आप देखोगे तो बी का जो राइट है, सॉरी ए का जो राइट है ना, बी उसको वायलेशन कर रहा है। तो वैसा कोई काम, ठीक है, वैसा कोई भी एक्ट जो दूसरे इंडिविजुअल का, अनदर इंडिविजुअल का legal राइट को वायलेट करे, ठीक है, आप हमें सुनो, आराम से सुनो। कोई भी एक्ट सपोज कर लो यहाँ पे बी का एक्ट क्या कर रहा है, ए के राइट को वायलेट कर रहा है, वायलेट कर रहा है कि नहीं, वायलेशन हो रहा है यहाँ पे ए का राइट। तो यदि आप भी अपने लाइफ में कोई ऐसा काम करते हो जिससे किसी और बंदे का, किसी और इंडिविजुअल का राइट अफेक्ट होता है, राइट का वायलेशन होता है, तो आप गलत कर रहे हो। आप क्या कर रहे हो, wrong कर रहे हो। बी का यहाँ पे एक्शन कैसा है, ये राइट, ए का राइट का वायलेशन हो रहा है, तो हम लोग क्या बोलेंगे कि बी का जो एक्शन है, बी का जो एक्ट है, ये कैसा है, ये wrong है। आप इसको ध्यान रखना, बी का जो एक्ट है, बी ने जो काम किया वो गलत किया। तो आप कैसे पहचानोगे, मैंने आपको बता दिया। जब किसी एक इंडिविजुअल का legal राइट वायलेट होता है किसी अदर, अनदर इंडिविजुअल के द्वारा, तो वैसा एक्ट को क्या बोलेंगे हम लोग, wrong. अब गलत किसको बोलेंगे हम लोग, समझ में आ गया।
तो यहाँ पे Wrong कौन कर रहा है, ए या बी? ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे, यहाँ पे ये बंदा कर रहा है, ठीक है, आप इसको ध्यान रखना। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अच्छा, हम लोग Wrong तो देख लिए, अब आपसे यदि कोई पूछे ये Wrong कैसा है, देखो Wrong दो टाइप का होता है, एक होता है सिविल, एक क्रिमिनल। हम लोग पहले गलत पकड़ लिए, गलत यार मान लो मैंने किसी का पैसा लिया, उसको पैसा मैं लौटा के नहीं देता हूँ, तो ये कैसा Wrong हो जाएगा। यदि मैं किसी का मर्डर कर देता हूँ तो मैंने गलत किया, तो ये कैसा गलत है, ये सिविल है या फिर क्रिमिनल है। अब हम लोग इसको पढ़ेंगे, है ना। तो इसको पढ़ने से पहले मैंने आपको एग्जाम्पल बता ही दिया। अभी जो मैं आपको यहाँ पे बताया, यहाँ पे क्या हो रहा है, एक इंडिविजुअल के द्वारा दूसरे इंडिविजुअल का राइट का वायलेशन हो रहा है। तो हमेशा ध्यान रखना, जब किसी इंडिविजुअल के अगेंस्ट Wrong होता है, किसी इंडिविजुअल के अगेंस्ट Wrong होता है, मान लो ये ए है, ए ने बी के अगेंस्ट कोई Wrong कर दिया, ठीक है, अभी जो मैंने आपको ऊपर Wrong समझाया, कोई भी Wrong किसी भी तरह का, ए ने बी के ऊपर यदि Wrong कर दिया, किसी एक इंडिविजुअल ने अनदर इंडिविजुअल के अगेंस्ट Wrong कर दिया, तो उस Wrong को हम लोग कौन सा Wrong बोलेंगे, वैसा Wrong को हम लोग बोलेंगे Civil Wrong, ठीक है, आप इसको ध्यान रखना। आपने तो Civil Wrong समझ लिया। अच्छा, तो ये बताओ आप, ये कौन सा Wrong होगा? यहाँ भी देखो, एक इंडिविजुअल ये, ये किसको, सॉरी हाँ, ए ने, हाँ ये कैसा Wrong है ना, तो ए का राइट वायलेट कर रहा है बी, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, बी के द्वारा ए का राइट, मतलब ए देखो ये जो ए है ये भी इंडिविजुअल है और बी, बी भी इंडिविजुअल है, तो ए के द्वारा बी मतलब एक इंडिविजुअल के द्वारा दूसरे इंडिविजुअल का राइट का वायलेशन हो रहा है, एक ने Wrong करा है दूसरे इंडिविजुअल के अगेंस्ट, तो ये हो जाएगा Civil Wrong. हम लोगों ने अभी जस्ट ऊपर पढ़ा है, नीचे पढ़ा है, Wrong जब किसी भी इंडिविजुअल के अगेंस्ट होता है तो उसको हम लोग Civil Wrong बोलते हैं। अब देखो Criminal Wrong क्या होता है। सपोज कर लो ये है ए और ये है बी। सपोज करिए आप ये ए ने बी का मर्डर कर दिया, ये कैसा एक्ट किया है भाई, इसने मर्डर किया है। ए ने, कोई आपसे पूछे ये कैसा एक्ट किया है, तो इसने मर्डर किया है, किसका, बी का। तो एक बात बताइए कैसा Wrong होगा? तो आप हमेशा एक बात ध्यान रखिए मेरा, कि कोई भी ऐसा एक्ट जिससे पूरा सोसाइटी, अच्छा मान लो ये बंदे ने इसका मर्डर किया तो इसके घर के अगल बगल के लोग सारे डरे होंगे, इसके पूरे सोसाइटी में खौफ होगा, यार ये बंदा किसी और का ना जान ले ले। तो ऐसा कोई एक्ट ऐसा कोई Wrong जिससे पूरा सोसाइटी अफेक्ट हो, जो पूरा सोसाइटी के लिए खतरा हो, ये पर्सन पूरा सोसाइटी के लिए खतरा है, हार्मफुल है, ठीक है, पूरा सोसाइटी के लिए ये थ्रेट है। ऐसा कोई Wrong जिससे पूरा, क्या बोलते हैं, हाँ, ऐसा कोई बिहेवियर जिससे पूरा सोसाइटी अफेक्ट होता है, पूरा सोसाइटी वेदर रेदर एक इंडिविजुअल, ठीक है। तो ऐसा Wrong जिससे पूरा सोसाइटी के अगेंस्ट हो, तो वैसा Wrong को हम लोग क्या बोलेंगे, Criminal Wrong. तो ये जो मर्डर है ये कैसा Wrong होगा, ये Criminal Wrong होगा, क्योंकि मर्डर से पूरा सोसाइटी अफेक्ट होता है ना। मान लो इसका सौ रुपया इसने नहीं दिया या फिर दे दिया, इससे पूरा सोसाइटी अफेक्ट होगा क्या? नहीं होगा, ऑब्वियस सी बात है। लेकिन यदि किसी का मर्डर हो जाता है तो इससे पूरा सोसाइटी अफेक्ट होता है। इसीलिए हम लोग बोलते हैं जो Wrong सोसाइटी के अगेंस्ट हो, कम्युनिटी के अगेंस्ट हो, वैसा Wrong को हम लोग क्या बोलते हैं, Criminal Wrong. आप इसको ध्यान रखिएगा। I am sure आपको ये समझ में आ गया होगा। यदि आपको ये समझ में आ गया तो हम लोग अब थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करेंगे civil law and criminal law के बीच में। अब हम लोग करेंगे civil law और Criminal law में डिफ्रेंशिएट। यदि आप Civil Wrong और Criminal Wrong समझ गए हो ना आप अच्छे से, तो आपको ये civil law और Criminal law में डिफरेंस समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अभी मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ। ये जो पिक्चर आप देख रहे हो ना, बड़ा इंटरेस्टिंग है, आप इसको देखो। अभी पहले आप, अ, civil law को समझ लो, फिर Criminal law समझ लेना, फिर हम लोग क्या करेंगे, जैसे हम लोग डिफ्रेंशिएट करने के लिए क्या करते हैं, बीच में लाइन लेते हैं और इधर से इधर लिखते हैं, फिर समझाते हैं। जैसे कि मैं आपको यहाँ समझाऊंगा, यहाँ पे सूट फाइल होता है, यहाँ पे कंप्लेन फाइल होता है, इस तरह से करके मैं आपको डिफ्रेंशिएट करूँगा यहाँ पे थोड़ा देर बाद। पहले आप ये दो चीज़ को समझो जो मैं बताना चाह रहा हूँ। यदि आप ये दो चीज़ समझ लिए ना, आपको थोड़ा थोड़ा प्रोसीडिंग भी समझ में आएगा और आपको पूरा क्लियर हो जाएगा सिविल क्या है, क्रिमिनल क्या है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। सपोज कर लो यहाँ पे दो पर्सन है, एक ए है और एक बी है, है ना। और सपोज कर लीजिए ये जो ए है ना, ए बी को थाउजेंड रुपीज़ देता है। कितना रुपीज़ देता है? थाउजेंड रुपीज़। और इस केस में आप एक बात बताओ, बी का क्या काम है यहाँ पे? इससे थाउजेंड रुपीज़ लिया तो इसका रिटर्न करना भी तो काम है, ये बी का ही तो काम है, इसको रिटर्न करना। रिटर्न करना किसका काम है? ओह, कहाँ गया जी, हाँ, बी का काम है इसको थाउजेंड रुपीज रिटर्न करना, तो बी का ड्यूटी से रिटर्न करना, और ए का क्या काम है, इससे हज़ार रुपये लेना। तो ए का यहाँ पे थाउजेंड रुपीज़ लेना राइट हो गया, ठीक है, थाउजेंड रुपीज़ लेना इसका राइट हो गया, और थाउजेंड रुपीज़ ए को पे करना बी का ड्यूटीज एंड ऑब्लिगेशन हो गया। राइट्स एंड ऑब्लिगेशन समझ में आ गया है आपको, पहले भी मैंने बताया, ध्यान रखना ए का राइट हो गया एंड बी का ऑब्लिगेशन हो गया। इन केस मान लो ये जो बी है, इन केस बी इसको रीपे नहीं करता, इन केस नहीं, मान लो बी इसको थाउजेंड रुपीज पे नहीं करता है तो क्या होगा? तो थाउजेंड रुपीज इसको पे नहीं करेगा तो यहाँ पे ए क्या हो रहा है सोचो, यहाँ पे आ, सफ़र कौन करेगा? थाउजेंड रुपीज़ किसको नहीं मिलेगा? ये भाई साहब ए सफ़र करेंगे, है कि नहीं? विक्टिम कौन बनेगा? अच्छा यहाँ पे बताओ, अब आपके हिसाब से यहाँ पे केस कौन फाइल करेगा? सिंपल सा है, आप भी सोच रहे हो कि सर बी ना ए का पैसा नहीं दिया तो ए को कोर्ट जाना चाहिए, ये ऑब्वियस सब यही सोचते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे जो ए है ना ये सफ़र कर रहा है, ठीक है। जो पर्सन सफ़र करता है ना उसको हम लोग बोलते हैं एग्रीव्ड पार्टी। क्या बोलते हैं? एग्रीव्ड पार्टी या फिर विक्टिम। ध्यान रखना, जो पर्सन सफ़र करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? एग्रीव्ड पार्टी या फिर विक्टिम बोलते हैं। यहाँ पे सफ़र कौन कर रहा है? यहाँ पे डैमेज किसका हुआ है? यहाँ पे डैमेज ए का हुआ है, इसको थाउजेंड रुपीज नहीं मिला है बी से, तो कोर्ट कौन जाएगा? ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे कोर्ट ए जाएगा। तो ए कहाँ जाएगा भाई साहब? ए के पास क्या ऑप्शन है? कोर्ट जाना, ये कोर्ट जाएगा, इतने तो आप लोग भी जानते हो। ए जाएगा कोर्ट, लो कोर्ट भी पहुंचा देते हैं इसको। चलो ये आ गए कोर्ट, ठीक है, कोर्ट आ गए। अब देखिए सिविल मैटर में कोर्ट में केस जो फाइल होता है ना उसको हम लोग बोलते हैं सूट। क्या बोलते हैं आप, इसको ध्यान रखिएगा, उसको हम लोग बोलते हैं सूट, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं सूट। और ये वेदर कोर्ट या फिर किसी भी ट्रिब्यूनल में फाइल हो सकता है। तो ए ने केस फाइल कर दिया कोर्ट में, और सिविल मैटर में जो कोर्ट में केस फाइल होता है उसको हम लोग बोलते हैं सूट। और एक चीज़ ध्यान रखना, जो पर्सन सूट फाइल करता है उसको हम लोग बोलते हैं प्लेंटिफ। क्या बोलते हैं? प्लेंटिफ। तो यहाँ पे ए जो है, ए, ये ए, ये हो जाएगा प्लेंटिफ, ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब एक बात बताओ, यहाँ पे जो सूट फाइल हुआ है, ये जो सूट फाइल हुआ है ना, ये सूट जो फाइल हुआ है, ये जो कंप्लेंट फाइल हुआ है, ये किसके अगेंस्ट हुआ है? ये हुआ है बी के अगेंस्ट। एक चीज ध्यान रखना, सूट जिसके अगेंस्ट फाइल होता है ना, जिसके अगेंस्ट फाइल होता है उसको हम लोग बोलते हैं डिफेंडेंट। तो आप बताओ बी यहाँ पे क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा डिफेंडेंट। सो सिंपल, जिसके अगेंस्ट सूट फाइल होता है कोर्ट में वो क्या कहलाता है? डिफेंडेंट। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। तो अब यहाँ पे कोर्ट में दो पर्सन आ गया है, कौन? एक आ गया है सर प्लेंटिफ, एक आ गया है डिफेंडेंट। सिंपल, एक आ गया है यहाँ पे प्लेंटिफ एंड डिफेंडेंट। यहाँ पे केस चलेगा प्लेंटिफ वर्सेस डिफेंडेंट, मींस अब यहाँ पे केस चलेगा A versus B, A versus B. कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको यहाँ तक होना चाहिए। एक बात मैं आपको बता दूँ यहाँ तक, यदि आप ये समझ गए हो ना, अब देखो civil law क्या करता है। Civil law सपोज कर लो दो इंडिविजुअल है, जैसे अभी यहाँ पे ऊपर में था ए एंड बी, सेम चीज़ यहाँ पे ले लेते हैं हम लोग ए एंड बी। ये है डिफेंडेंट, ये है प्लेंटिफ। तो बेसिकली यहाँ डिस्प्यूट जो है, डिस्प्यूट यहाँ दो इंडिविजुअल के बीच में है। तो civil law क्या करता है, दो इंडिविजुअल के बीच में जो डिस्प्यूट होता है ना, इस डिस्प्यूट को सॉल्व करता है। आप ध्यान रखना, जो civil law होता है, ठीक है, civil law डिस्प्यूट सॉल्व करता है दो इंडिविजुअल के बीच में। देखो यहाँ दो इंडिविजुअल है ना, ये दोनों इंडिविजुअल के बीच का जो डिस्प्यूट है ना, इसको civil law सॉल्व करता है। सो सिंपल, यहाँ तक में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा आपको, है ना। देखो यहाँ मैंने एक लाइन डाल रखा है, आपको यदि प्रॉब्लम हो कभी इन केस फ्यूचर तो आप यहाँ पढ़ना। मैं नोट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा लिंक, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना, या फिर मेरे टेलीग्राम चैनल पे होगा, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो civil law देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, जो सॉल्व करता डिस्प्यूट बिटवीन इंडिविजुअल और फिर ये किसी भी ऑर्गेनाइजेशन। बेसिक डिफरेंस अभी आगे क्लियर होगा आपका। अभी हम लोग थोड़ा सा civil law के बारे में सिर्फ पढ़े हैं, अब थोड़ा सा criminal law को मैं एग्जांपल देता हूँ, ध्यान रखना आप थोड़ा सा। सपोज कर लो यहाँ पे ए, ए क्या करता है, बी का मर्डर कर देता है, ए मर्डर कर देता है बी का, ठीक है, मान लो, मान लो ने कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा पर्सन सफ़र कर रहा है? अभी हम लोग criminal, criminal law देख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ये पर्सन का डेथ हो गया, इसने गोली चलाया और पर्सन बी का मर्डर हो, डेथ हो गया, इसको हम लोग मर्डर बोलते हैं एक्चुअली। तो एक बात बताओ, यहाँ पे, यहाँ पे सफ़र कौन किया भाई? यहाँ पे सफ़र कर रहा है बी, ठीक है, सफ़र कर रहा है यहाँ पे बी। एक बात आप ध्यान रखना, Criminal law में जो पर्सन, और ये मान लो इसका भाई है, ब्रदर है, ठीक है, ब्रो, ये इसका ब्रदर है, या फिर इसके फैमिली में और भी कोई मेंबर है, फादर मदर सारे, या जो पर्सन Criminal law में जो पर्सन सफ़र करते हैं, यहाँ पे सफ़र कौन कर रहा है, यहाँ पे बी कर रहा है, तो बी क्या कहलाएगा, विक्टिम। बी क्या कहलाएगा, विक्टिम। एक चीज ध्यान रखना आप, Criminal law में जो पर्सन सफ़र करता है वो विक्टिम कहलाता है, और इस पर्सन का जो फैमिली मेंबर होंगे ना वो लोग भी विक्टिम कहलाएँगे। सपोज कर लो इसका मर्डर होते हुए मैंने देखा और मैं जाके पुलिस को यदि इन्फॉर्म करता हूं तो मैं क्या कहलाऊंगा, इन्फॉर्मेंट, इन्फॉर्मेंट, ठीक है। और यहाँ तक हम लोग समझ गए। तो ये जो विक्टिम है ना, ये विक्टिम क्या करेगा, आराम से समझना, जैसे मैं बोल रहा हूँ आराम से आप समझना। इनके पास दो ऑप्शन है, ठीक है, इन लोगों के पास दो ऑप्शन है कि विक्टिम के पास दो ऑप्शन है, वेदर ये लोग पुलिस स्टेशन जा सकते हैं और यहाँ पे एफ आई आर लॉस करा सकते हैं, ठीक है। इन लोगों के पास दो ऑप्शन है, एक ये लोग कहाँ जाएंगे भाई, पुलिस स्टेशन, और वहाँ पे एफ आई आर लिखवा सकते हैं, या फिर इन लोगों के पास एक ऑप्शन और है, ये लोग मजिस्ट्रेट के पास जा सकते हैं, ठीक है। थोड़ा दिन बाद आप मजिस्ट्रेट के बारे में और अच्छे से पढ़ोगे, अभी बस समझ लो कि इनके पास दो ऑप्शन है, ये लोग वेदर पुलिस में एफ आई आर करेंगे या फिर मजिस्ट्रेट के पास जाएंगे। कौन, जो विक्टिम है, जो सफ़र कर रहा है वो करेंगे। और एक चीज़ ध्यान रखना, जो पर्सन कंप्लेंट फाइल करेगा, जो पर्सन कंप्लेंट फाइल करेगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे कंप्लेनेंट, ठीक है। अब देखो, कंप्लेंट जिसके अगेंस्ट फाइल होगा, जिसके अगेंस्ट फाइल होगा उसको हम लोग बोलेंगे एक्यूज्ड। क्या बोलेंगे भाई, ध्यान रखना इसको हम लोग बोलेंगे एक्यूज्ड। जिसके अगेंस्ट कंप्लेंट फाइल होगा उसको हम लोग बोलेंगे एक्यूज्ड। और इसको एक्यूज्ड कब तक बोलेंगे हम लोग? जब तक ये गिल्ट प्रूफ ना हो जाए, ठीक है, जब तक ये गिल्ट प्रूफ ना हो जाए तब तक इसको हम लोग एक्यूज बोलेंगे। जैसे इसका गिल्ट प्रूफ हो जाएगा कोर्ट में, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? कॉन्विक्ट, कॉन्विक्ट, ठीक है। <clears throat> आप इसको ध्यान रखना। तो अभी पर्सन ये ए क्या है? एक्यूज्ड है, अभी इस पे सिर्फ चार्ज लगा हुआ है, यहाँ तक में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। कंप्लेंट फाइल हो गया है। एक्यूज किसको बोलते हैं हम लोग देख लिए, जिस पर्सन के अगेंस्ट कंप्लेंट फाइल होता है उसको एक्यूज बोलते हैं। कंप्लेनेंट जो कंप्लेंट फाइल करता है उसको कंप्लेनेंट बोलते हैं, जो सफर करता है उसको विक्टिम बोलते हैं। यहाँ तक में कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंप्लेनेंट जो विक्टिम है उसके पास दो ऑप्शन होता है, वेदर वो एफ आई आर करे या फिर मजिस्ट्रेट के पास जाए और कंप्लेन करे, ये दो ऑप्शन है। यहाँ तक हम लोग पढ़ लिए। अब इसके आगे देखिए आप, ये, ये जो, एक मिनट पेन ले लेता हूँ, ये जो विक्टिम है ना, विक्टिम के बिहाफ में यहाँ पे स्टेट केस फाइल करता है। अब इसका क्या मतलब है? अच्छा, आपको पता है ना, मर्डर जो होता है, क्रिमिनल मैटर किसको बोलते हैं आपको पता है ना। क्रिमिनल मैटर में क्या होता है, जैसे कि अभी मैंने आपको थोड़ा देर पहले बताया था, जैसे कि मर्डर होता है तो मर्डर से क्या होता है, मर्डर से पूरा सोसाइटी को थ्रेट होता है, मर्डर से पूरा सोसाइटी को थ्रेट होता है, या फिर आप बोल सकते हो पूरा सोसाइटी को हार्म होता है। मर्डर ऐसा बिहेवियर है, ऐसा एक्ट है जिससे पूरा सोसाइटी को थ्रेट होता है। और एक बात बताओ, सोसाइटी को प्रोटेक्ट करना, सोसाइटी को बचाना किसका काम है? ये स्टेट का काम होता है, सोसाइटी को प्रोटेक्ट करना, ठीक है, इसको ध्यान रखना, सोसाइटी को प्रोटेक्ट करना ये स्टेट का काम होता है। इसीलिए विक्टिम, कहाँ गया पेन, विक्टिम जो होता है, विक्टिम के बिहाफ में, ठीक है, विक्टिम के बिहाफ में जो स्टेट होता है, अब आप बोलोगे स्टेट क्या होता है? स्टेट बेसिकली हम लोग गवर्नमेंट को बोलते हैं। स्टेट पे मैं एक अलग वीडियो से मेरे यूट्यूब चैनल पे आप जाकर देख सकते हो। स्टेट हम लोग गवर्नमेंट को बोलते हैं, ठीक है। तो समाज का, सोसाइटी का, सोसाइटी को प्रोटेक्ट करना किसका काम है? गवर्नमेंट का, स्टेट का काम है। तो इसीलिए, इसीलिए विक्टिम के बिहाफ में केस कौन फाइल करेगा? स्टेट। इसीलिए आप लोग सुनते हो ना, स्टेट वर्सेस मान लो कोई राहुल है तो स्टेट वर्सेस राहुल श्याम श्याम जो भी है, तो इसीलिए स्टेट आता है। तो बेसिकली यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान रखना, विक्टिम के अगेंस्ट में केस स्टेट फाइल करता है। स्टेट क्यों फाइल करता है अभी मैंने बताया, क्योंकि क्रिमिनल जो मैटर होता है ना, क्रिमिनल मैटर, अभी मैं आपको आगे सारा और भी अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा इस चीज़ को। पूरा सोसाइटी अफेक्ट होता है, ठीक है, क्राइम से पूरा सोसाइटी अफेक्ट होता है और पूरा सोसाइटी को प्रोटेक्ट करना किसका काम होता है, स्टेट का, इसीलिए स्टेट लड़ता है केस, ठीक है। तो अब जो केस चलेगा वो क्या चलता है, जैसे यहाँ पे मान लो विक्टिम का तो नाम नहीं चलेगा, यहाँ पे कौन सा आ गया सीन में, स्टेट आ गया, ठीक है। स्टेट वर्सेस कौन चलेगा यहाँ पे, ए चलेगा। और एक बात देखना, यहाँ पे जो पर्सन एक्यूज्ड होते हैं ना, एक्यूज्ड, ठीक है, एक्यूज्ड को, एक्यूज्ड भी रिप्रेजेंट, एक्यूज को भी रिप्रेजेंट करा जाता है लॉयर्स के द्वारा, ठीक है। जो लॉयर्स एक्यूज को रिप्रेजेंट करते हैं ना, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिफेंस लॉयर। क्या बोलते हैं भाई, डिफेंस लॉयर। इसको आप ध्यान रखना, जो लॉयर एक्यूज्ड को रिप्रेजेंट करते हैं ना, उसको हम लोग बोलते हैं डिफेंस लॉयर, ठीक है। यहाँ तक आपको मैं थोड़ा यहाँ बेसिक डिफरेंस दिखाता हूँ कहाँ पे क्या है। क्राइम जो किसी इंडिविजुअल के अगेंस्ट होता है ना, किसी इंडिविजुअल के अगेंस्ट होता है, यहाँ जैसे दो इंडिविजुअल आप देख रहे होगे, एक ये और एक पर्सन ये। जब किसी इंडिविजुअल के अगेंस्ट होता है तो वहां पे डिस्प्यूट कौन सॉल्व करता है, civil law, ठीक है। जब कोई भी डिस्प्यूट सोसाइटी के अगेंस्ट होता है, सोसाइटी के अगेंस्ट जब कोई डिस्प्यूट होता है तो उस डिस्प्यूट को कौन सॉल्व करता है, कोई भी केस यदि सोसाइटी के अगेंस्ट है तो वो Criminal law सॉल्व करता है, आप इसको ध्यान रखना। और Criminal law में दो पार्टीज तो होता ही है, एक पार्टी और होता है, कौन, स्टेट होता है। एक विक्टिम हो गया, एक स्टेट हो गया, एक एक्यूज हो गया, तो टोटल तीन पार्टी होता है, ठीक है। और सिविल मैटर में ऑलवेज दो पार्टी होगा, ठीक है, आप इसको ध्यान रखना। अब देखो आप यहाँ तो हम लोग देख लिए स्टेट क्यों केस फाइल करता है बिहाफ ऑफ विक्टिम, मैंने आपको बताया क्योंकि अभी एक्सप्लेन करा मैंने। अब देखिए थोड़ा सा डिफरेंस करेंगे हम लोग civil law और ध्यान रखना Criminal law में क्या फाइल होता है, अभी जस्ट हम लोग देखें कंप्लेन फाइल होता है। और, और कहाँ गया जी, और आप ये ध्यान रखना सिविल मैटर में सूट फाइल होता है, सिविल मैटर में सूट फाइल होता है और Criminal मैटर में क्या फाइल होता है, कंप्लेन। अभी तक हम लोग बेसिक डिफरेंस ये देख लिए। और वहाँ पे स्टेट फाइल होता है।
देखिए civil law जो होता है ना, civil law में जो पार्टी सफ़र करता है, मान लो ये पार्टी है, ये सफ़र कर रहा है, तो ये कोर्ट क्यों जा रहे थे? आपका मान लो मैंने सौ रुपये लिया, मैं आपको सौ रुपये नहीं दूंगा, तो आप कोर्ट क्यों जाओगे सौ रुपये लेने के लिए ना? तो civil law में जनरली लोग जाते हैं कंपनसेशन के लिए। क्यों जाते हैं भाई? कंपनसेशन के लिए। आगे मैं और भी अच्छे से बताता हूँ आपको, थोड़ा वीडियोस लंबा हो सकता है बट आप प्लीज़ देखो, आपको बहुत नॉलेज मिलेगा। अब थोड़ा सा हम लोग criminal law और civil law में डिफरेंस करते हैं। देखिए civil law को हम लोग private law भी बोलते हैं, civil law को हम लोग private law बोलते हैं और criminal law को हम लोग public law बोलते हैं। अब ऐसा क्यों बोलते हैं ये मैं अब आपको बताता हूँ, ठीक है। बाप रे काफ़ी टाइम हो गया। <clears throat> सपोज कर लो यहाँ पे एक पर्सन है ए और एक पर्सन है ये बी। सपोज कर लो ए ने इसका रेपुटेशन को ख़राब कर दिया, ठीक है, ए ने बी का रेपुटेशन को ख़राब कर दिया। क्या इससे पूरे सोसाइटी को कोई मतलब है? ए बी का रेपुटेशन ख़राब कर दिया, ऑब्वियस सी बात है, इनका ये private मैटर है, ठीक है। एक एग्जांपल और आप देखो, यहाँ पे मैंने, अ, civil law में प्रॉपर्टी का एग्जांपल दिया। मान लो यहाँ पे एक पर्सन है ये और एक पर्सन है ये, मान लो इन दोनों के बीच में कोई लैंड को लेकर के डिस्प्यूट हो गया, कोई प्रॉपर्टी को लेकर के, क्या इससे पूरा सोसाइटी को कोई मतलब है? ये इनका private मैटर है भाई, अपना सुलटाए, है कि नहीं? तो यदि दो इंडिविजुअल का कोई मैटर है, जो मैंने आपको पहले बताया, यदि कोई दो इंडिविजुअल का मैटर है, ठीक है, दो इंडिविजुअल का मैटर कौन सॉल्व करता है? अभी जस्ट मैंने बताया civil law. तो और इन दोनों का मैटर को सोसाइटी से कोई कंसर्न नहीं है, इन दोनों का अपना private मैटर है, इसीलिए हम लोग civil law को private law भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ private है। मान लो ये हस्बैंड है, ये वाइफ है, इन दोनों का बच्चा का कस्टडी किसके पास होगा, इससे मुझे क्या मतलब है? ये रखे वेदर ये रखे, उससे मेरे को क्या मतलब है भाई? तो ये कैसा मैटर हो गया? ये private मैटर हो गया, ठीक है। ये कैसा law हो गया? private law हो गया, ठीक है। अब मान लो ये इसका कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ देता है, इससे मेरे को क्या मतलब है, सोसाइटी को क्या मतलब, आपको क्या मतलब है, ये इन दोनों का मैटर है, है कि नहीं? तो ध्यान रखना आप, civil law को क्यों हम लोग private law बोलते हैं, आपको ये समझ में आ गया, क्योंकि यहाँ पे सोसाइटी को कोई कंसर्न नहीं होता है, यहाँ पे दो इंडिविजुअल का मैटर होता है और वो दोनों का private मैटर होता है, इसीलिए हम लोग civil law को private law बोलते हैं। खत्म। इसका एग्जाम्पल क्या सब हो सकता है, जैसे कि मनी, हाउसिंग, डिवोर्स, ठीक है, custody of child, land dispute, breach of contract. इसीलिए आप देखते हो civil law में दो पार्टीज होता है ना, इसीलिए आप देखते हो राम वर्सेस श्याम, प्रशांत वर्सेस राहुल, इस तरह का मैटर देखते हो, ए वर्सेस बी, ठीक है, इसीलिए ऐसा होता है सिविल में। अब थोड़ा सा आप Criminal का देखो, हाँ, Criminal law को क्या बोलते हैं हम लोग? Public law. अब public law क्यों बोलते हैं ये देखो, यदि कोई पर्सन मान लो मर्डर कमिट करता है तो अभी जस्ट मैंने बताया वो पूरे सोसाइटी के लिए थ्रेट होता है, और सोसाइटी को प्रोटेक्ट करना किसका काम होता है? सोसाइटी को प्रोटेक्ट करना स्टेट का काम होता है। आप इसको ध्यान रखना, ठीक है। तो पब्लिक मीन्स तो आप जानते ही हो ना, सोसाइटी में जो हम लोग पीपल्स होते हैं इसी को ना पब्लिक बोलते हैं, बेसिकली गवर्नमेंट को बोलते हैं, है ना। तो इसीलिए हम लोग Criminal law को public law बोलते हैं, ठीक है, आप उसको ध्यान रखना। और आप public law में क्या देखते हो, स्टेट वर्सेस एक्यूज होता है, इसके बारे में मैंने ऊपर काफ़ी सारा बात करा है, इसलिए थोड़ा सा हम लोग आगे निकलते हैं। जैसे अभी देखो एक एग्जांपल देता हूँ मैं आपको यहाँ पे, जैसे ये मर्डर है, robbery, rape, assault, theft, human trafficking, ये सब जो आप एग्जाम्पल देख रहे हो, जैसे मर्डर है, इससे पूरा सोसाइटी को कंसर्न है कि नहीं। मान लो किसी का मर्डर हो जाता है तो इससे पूरा सोसाइटी कंसर्न है। जैसे मान लो रेप हो जाता है तो पूरा न्यूज़ में आता है, मर्डर हो जाता है किसी का पूरा न्यूज़ में आता है, आप देखते हो पूरा पेपर में, अखबार का फ्रंट पेज पे होता है। क्यों? क्योंकि इससे पूरा सोसाइटी अफेक्ट होता है, पूरा सोसाइटी के लिए थ्रेट होता है, और सोसाइटी को प्रोटेक्ट करना स्टेट का काम होता है। इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं, criminal laws are also known as public law, ठीक है, आप इसको ध्यान रखना। अब दोनों law का थोड़ा सा हम लोग ऑब्जेक्टिव देखते हैं, है ना। तो देखो civil law का ऑब्जेक्टिव होता है इंडिविजुअल का, जैसे मान लो ये एक इंडिविजुअल है और एक इंडिविजुअल ये है, ठीक है। तो civil law का ऑब्जेक्टिव होता है ये इंडिविजुअल का, इंडिविजुअल का राइट को प्रोटेक्ट करना, ध्यान रखना आप लोग इनको। और Criminal law का जो ऑब्जेक्टिव होता है पूरे सोसाइटी को, पूरे सोसाइटी में, अ, क्या बोलते हैं, हाँ, पूरे सोसाइटी एज अ होल, पूरे सोसाइटी को प्रोटेक्ट करना किसका काम होता है, ये Criminal law का होता है। ये बेसिक डिफरेंस है, ठीक है, आप इसको ध्यान रखना। और civil law में आपको पता ही होगा, ये civil law में कोई पनिशमेंट नहीं मिलता है, ठीक है। जैसे अभी मैंने आपको दो पार्टी बताया था ना, एक पार्टी ए था और एक पार्टी बी था, ये मान लो प्लेंटिफ था, तो प्लेंटिफ जो कोर्ट जाएगा, कोर्ट किस लिए जाता था? ये कोर्ट जाता था कंपनसेशन के लिए। किसके लिए कोर्ट जाता था? कंपनसेशन के लिए। तो एग्रीव्ड पार्टी जो कोर्ट जाता है, जो भी उसका डैमेज होता है ना, जो भी क्षति होता है, वो उसको मांगने के लिए कोर्ट जाता है। जैसे मेरा हज़ार रुपया तुमने नहीं दिया था तो मैं कोर्ट क्यों गया था कि आप मुझे वो थाउजेंड रुपीज़ दे दो, मैं अपना डैमेज जो भी मैं सफ़र कर रहा था, जो बेसिकली मैं कंपनसेशन के लिए कोर्ट गया था, बात खत्म। यहाँ पे कोई पनिशमेंट नहीं मिलता civil law में, और Criminal law में पनिशमेंट मिलता है, ठीक है, आप इसको ध्यान रखना। और जो डिफेंडेंट होता है, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया ना, यहाँ पे ये पर्सन प्लेंटिफ हो गया और ये पर्सन क्या हो गया, डिफेंडेंट, ठीक है। डिफेंडेंट लास्ट में क्या होगा, लाइबल या फिर नॉट लाइबल। उसी तरह से यहाँ Criminal law में भी क्या होता था, दो पार्टीज होता था, है ना। जैसे ये मान लो एक्यूज्ड है, तो एक्यूज्ड जब तक गिल्टी प्रूव नहीं होता है उसको हम लोग क्या बोलते थे, कॉन्विक्ट, ध्यान रखना। जब वो गिल्टी प्रूव हो जाता है ना तो उसको क्या मिलता है, पनिशमेंट या फिर फाइन। लेकिन civil law में क्या मिलता है भाई, कंपनसेशन, रेमेडी में वहाँ कंपनसेशन मिलता है, आप ध्यान रखना है, ठीक है। एग्रीव्ड पार्टी जो पीड़ित होते हैं, जो विक्टिम होते हैं, पीड़ित को एग्रीव्ड पार्टी बोलते हैं, ध्यान रखना। यदि आप नॉट गिल्टी हो क्रिमिनल मैटर में तो आपको डिस्चार्ज करा जाएगा, यदि आप गिल्टी पाया जाओगे तो आपको पनिशमेंट हो जाएगी, ठीक है। अब देखो, जैसे कि मान लो यदि आपने क्राइम करा, ठीक है, आप एक्यूज्ड हो, तो आप कैसे कोर्ट जाओगे, कैसे पुलिस आपको अरेस्ट करेगी, ठीक है, कैसे एफआईआर फाइल होगा, कैसे कोर्ट जा, कैसे इन्वेस्टिगेशन होगा, ये सारा प्रोसीजर जो है ये कहाँ लिखा हुआ है, ये सारा प्रोसीजर है सीआरपीसी में। ये सारा प्रोसीजर किसके अकॉर्डिंग चलता है, ये सीआरपीसी एक बुक होता है, ठीक है, law का बुक होता है, जिसमें कि ये सारा प्रोसीजर लिखा हुआ होता है। चलो सर, ये तो आपने क्रिमिनल का बता दिया, सेम इसी तरह से कैसे सिविल कोर्ट में हियरिंग होगा, कैसे आपको कंप्लेन फाइल करना है, कैसे सूट फाइल करना है, कितना दिन क्या, ये सारा जो प्रोसीजर है ये सारा सीपीसी में होता है। तो Criminal law सीआरपीसी से चलता है, सीआरपीसी के अकॉर्डिंग, और आप ध्यान रखना civil law सीपीसी के अकॉर्डिंग। और civil law की सुनवाई कहाँ होती है, सिविल कोर्ट, और क्रिमिनल कोर्ट का सुनवाई जो ट्रायल होता है, हियरिंग कहाँ होगा, क्रिमिनल कोर्ट। इसको आप थोड़ा सा ध्यान रखना।
उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा। यदि आप यहाँ तक भी देखें तो एक बार बहुत बहुत धन्यवाद आपका। यदि इतना टाइम दिए हैं तो प्लीज़ आपको यदि वीडियो अच्छा लग रहा है, लेक्चर अच्छा लग रहा है, तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। यार पैसा तो लग नहीं रहा है यार, कर दो एक सब्सक्राइब। तुम्हारे एक सब्सक्राइब से, आपके एक सब्सक्राइब से दिल खुश हो जाता है, मैं बता ना सकता हूँ इतना खुशी मिलती है। प्लीज़ सब्सक्राइब करो। मैं ऐसे और भी आगे आपके लिए वीडियोस बनाऊंगा। यदि आप ऐसा सब्सक्राइब, आपको यदि कोई भी legal प्रॉब्लम हो ना, law से रिलेटेड कोई भी तरह का प्रॉब्लम हो, तो ये मेरा इंस्टा आईडी है, आप मेरे से यहाँ पे पूछ सकते हो, ठीक है। यदि आपको लेक्चर का कोई भी पीडीएफ चाहिए या फिर कोई भी क्वेरीज हो, यहाँ भी आप मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है। यहाँ तक देखने के लिए, अंत तक मेरे साथ बने रहने के लिए एक बार दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for watching this video and please share with your friends. Thank you so much. Bye, good night.